नमस्कार मित्रो केंचो आज हम बात करने वाले हैं IHDN के चैनल्स के बारे में हलाकि मैंने मेरे पीछले वीडियो में IHDN को पूरा एकदम completely explain किया था लेकिन उसके चैनल्स के बारे में बहुत कम बता आता तो आज के इस वीडियो में हम चैनल्स को और deeply understand करेंगे और बात करेंगे कि कौनसे कौनसे चैनल्स यूज होते हैं वो कैसे काम करती है और इसके इतने types होते हैं मेरा नाम है कृतिक आप देख रहे हैं टेक्निकल मोटा वाइं हालो चालो करिए मित्रो जैसे कि मैंने पहले हमारे वीडियो आईएशडीय में में बता आता अगर आपनों वीडियो नहीं देखी तो आप इस आई आइकन को क्लिक करके देख सकते हैं तो उस वीडियो में आपको बता आता कि आईएशडीय निके नौर्मली दो चैनल होते है जो हमारे BRI और BRI में यूस होते है जो होते B और D अभी और D के अलाव भी और एक चैनल होती है जिसे हम चैनल H कहते हैं तो इसके बारे में हम बात करने कलें तो फाहले थोड़ा सा हम बेक जाके, रूल ब्थक मैं छोड़ा सा जो खली बारे में बेड बेकर बी चैनल जो होती है, उसे हम बैरर चैनल कहते हम पर ककरला हमारा वाईास of data तुक्त दोनों का ट्रांसमिश्न होता है और वो जो होती है वो काम करती है 64 phillobits per second की speed पर और जो हमारी डी चैनल होती है मतलब delta चैनल जो होती है उस पे खाली control और signaling का ही काम सलता है मतलब समद्लो कि आपको phone को ring करना है या फिर आपके phone की ring जो हम को सुनाई देती है जब आप phone करते है तो वो सब जो signals होते हैं वो सब जो data होता है उससे transmit करने का काम हमारा d channel से होता है क्योंकि वो सब जो extra activities जिसे हम कह सकते हैं अगर वो हमारे d channel से गई तो फिर हमारे data और voice के बीच में कुछ interference हो सकता है इसलिए हमने पूरी channel ही अलग कर दी ताकि हमारे main data और voice के बीच में कोई बी interference नहीं हो और हमारा signal ह और उसकी स्पीड को लेके तो कुछ मतलब ज्यादा फर्क नहीं परता कि उसके जो भी कॉनसे भी स्पीड से उसे ज्यादा फर्क नहीं परता कि क्यों को सिग्नल इंच चैनल हमारे लिए कुछ काम होती निया कि फिर भी अपकी नॉलेज के लिए मैं आपको बता दू कि जो डी चैनल जो होती है वो भी ट्रांसफर करती है 64 किलो बिट्स पर सेकंड की स्पीड में अगर हम उसे यूज करते हैं प्राइमरी रेट इंट्रफेस पे और अगर हम उसे यूज करना चाहते हैं बी आरे में मतल होती है वो हम उसे नॉरमली उसे हाई लेवल चैनल बोलते है या फिर लोग उसे अलग लग टाइब की चैनल बोलते हैं बहुत तरीके से उसके लोग जानते हैं तो यह जो एट चैनल है वो फॉर्म की थी इंटरनेशनल टैली कॉम्टिकेशन यूनियन मतलब ITU वालोंने अ इतनी कैपेबिलिटि नहीं थी कि वह हमारे वीडियो कांफरेंस है या फिर हम बोल सकते कि को yanको करना हे यह सब चीज़ करतें कि यह तने छाली चैनल का जो ग्रिक्वेंसे सब्यामन venomason फ्रीक्वेशREE हम पी यहम 24 चैनल विश करते तो उभक से और बड़ा दे तो हम हमारा वीडियो कांफरिंग्स है या पिर हम बोल सकती को बड़ा जो अमांट में जो डेटा रहता है मुलब जिसमें ज्यादा बिट्स की जरूरत पड़ती है वह सब चीज हम हमारे इस चैनल से बेच सकते हैं तो यह जो चैनल है वह मतलब अलग नहीं है यह जैसे भी और गवैसे वह अलग नहीं है हालत की वह यूस करती है ज्यादा बी चैनल को और डी चैनल को तो अभी उसके लिए यह एक चैनल को और ज्यादा यूरोप में अभी यह दोनों के बीच में जो सबसे बड़ा फर्ग है वह यह है कि यह यह वह यूज करता है 24 चैनल को और यह जो यह यह वह यूज करता है थर्टी टू कहा चैनल को तो यह शौट एंड सिंपल इंफोर्मेशन थी और एक बारे में हम और ज्यादा डीप में जाने की ज़रोथ नीटी के वह यह से भी फिलाल अभी इसको यूज करता है बस एक सिंपल शॉड इंफोर्मेशन के लिए बता दिया कि टी आई जो है वह अमेरिका में यूज होता है यह यूरोप में यूज होता है और यह एक डिजाइन है जिसके थूरू हम हमारे आई ए जो एच जीरो है वह यूज करता है 6B चैनल को अभी चैनल की जो स्पीड है वह होती है 64 किलोबिट्स पर सेकंड तो अगर हम 6 इंटू 64 कर दे तो हमें मिलेगा 384 किलोबिट्स पर सेकंड मतला हमारे जो एच जीरो है उसकी स्पीड हो गई 384 किलोबिट्स पर सेकंड अभी smallest with lecture मुप आप ने स्पीड को स्पीड से ने स्थवन्टी वह has मैंने हो जाती है दिवाड हो जाती स्था बारे मैंने आपको बता है तो यह जो हुँर्णिति कर सकती हैं तो यह जो सप्रेंट जब आने रहे हैं कि अपक início है्ट आपने न को आपको पहले बता तो हम ऑं वह ढुन कर सकता है तो यह जो करता है यह सिर्ट को नहीं जो है आपपना सब्सक्राइम चैनल को यूज़ कर सकता है तो उम्मिद करता हूँ कि आपको पता चल गया होगा कि यह जो ISDN की चैनल से मतलब B, D और H वो क्या है कैसे काम करती है और हमें उसकी जरूरत क्यू करती है और हाला कि यह जो H चैनल है जिसको मैंने थोड़ा ज्यादा explain किया है वो चैनल के बारे में बहुत लोग को confusions रहता है इसलिए मैंने फुल कोशिश की है आपको explain करने की तो उम्मीद करते हूं कि आपको वीडियो पसंद आए होगा अगर पसंद आए तो like, share जरूर कीजी और अगर आपको कोई भी सवाल या सुजाव है या फिक कोई next वीडियो के बारे में आप मुझे कोई topic देना चाते है या suggest करना चाते तो नीचे comment करके मुझे जरूर बता आएगा और हाँ इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत गूलिए कि मैं ऐसे ही सारी technologies को explain करते रहता हूं फिलाल के लिए इतना ही आउजो